भगदत्त महाभारत काल का वो वृद्ध योद्धा था जिसने एक समय पांडव पक्ष के दो सबसे शक्तिशाली योद्धा arjun और भीम के प्राणों को भी संकट में डाल दिया था। आखिर कितने शक्तिशाली थे भगदत्त? कैसे आई उनमें इतनी शक्ति? कौन से अस्त्र शस्त्र थे उनके पास? क्यों उनको पराजित करना लगभग असंभव सा हो गया था? भगदत्त के जीवन से जुड़े हुए सभी रहस्यों को जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। ओम GANPATAYE चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक अवश्य करें। इससे हमें और भी अच्छा कार्य करने की प्रेरणा मिलती है। भगदत्त Pragjyotishpur का राजा तथा नरकासुर का पुत्र था। महाभारत के आदि पर्व के अनुसार असुरों में श्रेष्ठ जो वाष्कल था, वही नरश्रेष्ठ भगदत्त के नाम से उत्पन्न हुआ था। वो वाष्कल नामक असुर का पुनर्जन्म था। श्रीमद् भागवत पुराण दशम स्कंद अध्याय उनहत्तर के अनुसार जब श्री कृष्ण ने नरकासुर के साथ युद्ध कर अपने सुदर्शन चक्र से उसका मस्तक काट डाला था, तो उस समय नरकासुर की माता देवी पृथ्वी वहां आई और श्री कृष्ण को नमस्कार करते हुए उनसे बोली, प्रभो, मेरे पुत्र भौमासुर का ये पुत्र भगदत्त अत्यंत भयभीत हो रहा है। मैं इसे आपके चरण कमलों की शरण में ले आई हूँ। प्रभो, आप इसकी रक्षा कीजिए और इसके सिर पर अपना वह कर कमल रख दीजिए। जब पृथ्वी ने इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण की स्तुति प्रार्थना की, तब उन्होंने भगदत्त को अभय दान दिया और नरकासुर की समस्त संपत्तियों से संपन्न महल में प्रवेश किया। वहां जाकर भगवान ने देखा कि भौमासुर ने बलपूर्वक राजाओं से सोलह हजार राजकुमारियां छीनकर अपने यहाँ रख छोड़ी थी। जब उन राजकुमारियों ने भगवान श्री कृष्ण को देखा तब वे मोहित हो गई और उन्होंने अपना सौभाग्य समझकर मन ही मन भगवान को अपने परम प्रियतम पति के रूप में वर्ण कर लिया। श्री कृष्ण ने उन राजकुमारियों को द्वारका भेज दिया। ऐरावत के वंश में उत्पन्न हुए अत्यंत वेगवान चार चार दांतों वाले सफेद रंग के चौसठ हाथी भी भगवान ने वहां से द्वारका भेजे। उन्हीं में से एक हाथी जिसका नाम सुप्रतीक था, उसको श्री कृष्ण ने भगदत्त को दे दिया। यही नहीं, श्री कृष्ण ने द्वारका प्रस्थान से पूर्व भगदत्त को Pragjyotishpur का नरेश नियुक्त कर दिया था। भगदत्त यवन और मलेशियों के राजा थे। अपने पिता नरकासुर से भगदत्त को अचूक vaishnavastra भी प्राप्त हुआ था। नरकासुर को यह अस्त्र स्वयं भगवान विष्णु ने दिया था। भगदत्त राजा पांडु और देवराज इंद्र दोनों के अच्छे मित्र थे। पितामह भीष्म जब दुर्योधन से कौरव पक्ष के सभी योद्धाओं की श्रेणी बता रहे थे, तो उस समय भगदत्त के बारे में बताते हुए वे कहते हैं कि Pragjyotishpur के राजा भगदत्त बड़े वीर और प्रतापी हैं। हाथ में अंकुश लेकर हाथियों को काबू में रखने वाले वीरों में इनका सबसे ऊंचा स्थान है। ये रथ युद्ध में भी कुशल हैं। महाभारत के सभा पर्व के अनुसार भगदत्त जरासंध के अनुयायी तथा सहायक थे। उनकी सेना भी जरासंध की सहायता के लिए तत्पर रहती थी। भगदत्त अपने माथे पर मणि धारण करते थे जो दिव्य थी। महाभारत के सभा पर्व अध्याय 26 के अनुसार जब युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ के लिए arjun दिग्विजय यात्रा पर निकले तो एक समय arjun ने Pragjyotishpur पर धावा किया।
वहां भगदत्त और अर्जुन का बड़ा भारी युद्ध हुआ था। राजा भगदत्त ने अर्जुन के साथ आठ दिनों तक युद्ध किया, तो भी उन्हें युद्ध से थकते ना देख वे हंसते हुए बोले, महाबाहु कौरव नंदन, तुम इंद्र के पुत्र और शूरवीर हो। तुम में ऐसा बल और पराक्रम उचित है। मैं देवराज इंद्र का मित्र हूँ और युद्ध में उनसे तनिक भी कम नहीं हूँ। बेटा, तो भी मैं संग्राम में तुम्हारे सामने खड़ा नहीं हो सकूंगा। तब अर्जुन भगदत्त से कर लेकर आगे बढ़ गए। भगदत्त युधिष्ठिर के राजसूय यज्ञ में भी उपस्थित थे। महाभारत वन पर्व अध्याय दो सौ चौवन के अनुसार जब कर्ण अपनी दिग्विजय यात्रा पर निकले थे, उस समय उनका भगदत्त के साथ भी युद्ध हुआ था और कर्ण ने वहां भगदत्त को पराजित कर दिया था। आइए जानते हैं कुरुक्षेत्र युद्ध में उनका प्रदर्शन कैसा था। कुरुक्षेत्र युद्ध से पहले तक कोई ये जान ही नहीं पाया था कि भगदत्त वास्तव में किस स्तर के योद्धा हैं। उन्होंने अपने युद्ध कौशल से सभी को अचंभित कर दिया था। यूं तो भगदत्त पांडवों के पिता राजा पांडु तथा देवराज इंद्र दोनों के ही मित्र थे, परंतु उन्होंने युद्ध कौरव पक्ष की ओर से लड़ा था और इसका मुख्य कारण था उनकी श्री कृष्ण से शत्रुता। भगदत्त अपने साथ अपनी एक अक्षौणी सेना लेकर आए थे। कुरुक्षेत्र युद्ध के पहले ही दिन उन्होंने अपना पहला युद्ध राजा विराट के साथ लड़ा था और उन्होंने बाणों की भारी वर्षा कर राजा विराट को घायल कर दिया था। महाभारत के भीष्म पर्व अध्याय चौसठ के अनुसार भगदत्त ने एक शक्तिशाली बाण से भीमसेन की छाती पर गहरी चोट पहुंचाई थी। राजा भगदत्त से इस प्रकार अत्यंत घायल किए गए भीमसेन ने मूर्छा से व्याप्त हो ध्वज का डंडा थाम लिया था। इसके उपरांत उनका राक्षस घटोत्कच के साथ बहुत ही भीषण युद्ध हुआ था। दोनों ने एक दूसरे को पीड़ित किया था, परंतु अंततः घटोत्कच ने भगदत्त पर विजय पाई थी। और जब घटोत्कच और भगदत्त का पुनः युद्ध हुआ तो इस बार भगदत्त के हाथों घटोत्कच की पराजय हुई थी। भगदत्त ने घटोत्कच की माया को भी काट दिया था। इसके उपरांत दशार्ण नरेश अपने विशाल हाथी पर सवार होकर भगदत्त से युद्ध करने आया। भगदत्त ने उस नरेश का वध कर उसके हाथी को अति घायल कर वहां से भगा दिया था। उस हाथी ने भागते हुए पांडव सेना में भगदड़ मचा दी थी। ये देख घटोत्कच, अभिमन्यु, द्रौपदी के पांचों पुत्र तथा भीमसेन ने सामूहिक आक्रमण किया, परंतु भगदत्त ने अकेले ही उसे विफल कर दिया। उन्होंने अपने बाणों द्वारा अभिमन्यु, उपपांडव, भीम को भी घायल कर दिया। फिर कई बाण चलाकर भीमसेन के सारथी को घायल कर दिया था और भीमसेन के रथ के घोड़ों को भी मार डाला था। भीमसेन का सारथी रथ के पीछे जाकर छुप गया था। वहां उन्होंने शत्रदेव की भुजा को भी काट डाला था। सात्यकी के साथ हुए एक युद्ध में भगदत्त हावी हो गए थे और सात्यकी को युद्ध से पीछे हटना पड़ा था। भगदत्त ने उस युद्ध के उपरांत कृति के पुत्र रुचि पर्व को भी मार गिराया था। अभिमन्यु, उपपांडव, धृष्टकेतु और युयुत्सु के एक और सामूहिक आक्रमण को भगदत्त ने विफल कर दिया था। एक समय तो हजारों हाथियों का बल रखने वाले भीमसेन को भगदत्त के हाथी सुप्रतीक ने भयभीत कर युद्ध भूमि से पीछे हटने के लिए विवश कर दिया था। वह दिव्य हाथी वैष्णवास्त्र के प्रभाव से और भी शक्तिशाली हो गया था और इसी कारण भीम भी उसको काबू नहीं कर पाए थे। भगदत्त का राजा द्रुपद के साथ भी युद्ध हुआ था।
दोनों ने ही एक दूसरे पर वार प्रहार किए, परंतु युद्ध का कोई परिणाम नहीं निकला था। भगदत्त का अंतिम युद्ध अर्जुन के साथ हुआ था। साधारण बाणों से आरंभ हुआ वो युद्ध दिव्यास्त्रों तक चला गया। दोनों ही ने एक दूसरे को पीड़ित किया था, पर जब अर्जुन भगदत्त पर हावी होने लगे तो उन बाणों से घायल हो अत्यंत पीड़ित होकर भगदत्त ने vaishnavastra प्रकट किया। उसने कुपित होकर अपने अंकुश को ही vaishnavastra से अभिमंत्रित करके पांडुनंदन अर्जुन की छाती पर छोड़ दिया। भगदत्त का छोड़ा हुआ अस्त्र सबका विनाश करने वाला था। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को ओट में करके स्वयं ही अपनी छाती पर उसकी चोट सह ली। भगवान श्री कृष्ण की छाती पर आकर वह अस्त्र वैजयंती माला के रूप में परिणत हो गया। इसके उपरांत अर्जुन ने बाण मारकर भगदत्त के सिर की पट्टी छिन्न भिन्न कर दी थी। उस पट्टी के कटते ही भगदत्त की आंखें बंद हो गई। उस समय एक अर्ध चंद्राकार बाण के द्वारा अर्जुन ने राजा भगदत्त के वक्षस्थल को विदीर्ण कर दिया। अर्जुन के द्वारा हृदय विदीर्ण कर दिए जाने पर राजा भगदत्त ने प्राण शून्य होकर अपने धनुष बाण त्याग दिए और वह वहीं पृथ्वी पर गिर पड़ा और इस प्रकार उस महान योद्धा का अंत हुआ। जय श्री कृष्ण। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परम पिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोले, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।